हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं चैनल UREXAM GOLI। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, बहुत ही लंबे टाइम के बाद आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया। जी हाँ फ्रेंड्स, हम बात करने वाले हैं rpf ancillary candidate के बारे में। क्योंकि दोस्तों आप लोगों के लगातार कमेंट्स आ रहे हैं, कमेंट्स बॉक्स में अलग-अलग वीडियोस पर आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं बहुत टाइम से कि सर ज्वाइनिंग कब होगी, और इसके साथ साथ मेरे पास व्हाट्सएप पे भी बहुत ज़्यादा कमेंट्स देखने को मिल रहे हैं कि सर प्लीज़ एक वीडियो प्रोवाइड कराइए कैसा भी कहीं से भी। तो दोस्तों चूंकि मेरे पास इन्फॉर्मेशन कलेक्ट ही नहीं हो रही थी तो इसलिए मैं वीडियो भी नहीं ला रहा था, फालतू में क्या मतलब है ना। लेकिन आज मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ वो भी टूटी फूटी इन्फॉर्मेशन है, बट जो है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स इससे पहले वीडियो में आगे बढ़ें, लाइक कर दें वीडियो को, फिर हम करते हैं अपनी कथा को स्टार्ट। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं आगे। फ्रेंड्स आप लोगों से बोलना चाहूँगा, यदि लोग आप लोग भी जो Quiz चल रही है अपने चैनल पे इसमें भाग लेना चाहें तो ले सकते हैं। पैसा कमाओ Quiz करके है, यहाँ पर एक प्लानिंग की गई है स्टूडेंट्स के लिए ताकि आप लोग में स्टडी का क्रेज बना रहे। हालांकि आप लोगों की तो ज्वाइनिंग होने वाली है, आप लोग शायद इंटरेस्ट ना लें, लेकिन जो कैंडिडेट ऐसे हैं जो नेक्स्ट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और उनको लगता है कि जीके पढ़ने में मेरा मन नहीं लग रहा है, तो दोस्तों उसी को देखते हुए Quiz वाला सिस्टम हम लेके आए हैं। इसमें कुछ इनाम की व्यवस्थाएं भी की गई हैं जिससे कि आप लोग पढ़ाई में मन लगा रहे, इनाम पाने के वास्ते भी, और आप आगे चल के अपने पेपर को अच्छे से तैयारी कर सकें। इसी मकसद से Quiz है। इसमें आप लोगों का इनाम जैसा जैसा रहेगा, यहाँ पे बोला गया है जी छात्रों की संख्या है, यहाँ पर टॉपर्स हैं, टॉप टेन फाइंड किए जाएंगे, और यहाँ पर first winner, second winner, third winner, इस प्रकार से उनकी राशि रहेगी स्टूडेंट्स के हिसाब से। यहाँ पर फिफ्टी से लेकर फिफ्टी थाउजेंड तक इनाम मिल सकता है फर्स्ट विनर को। तो इसके लिए यदि आप इंटरेस्टेड हो तो आप जाइएगा नीचे, आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिख रहा होगा, आप उस पर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं आप लोगों की क्या बात हुई मेरी अभी तक। तो जैसे कि दोस्तों आप लोग को एक बात बता दूं, मैंने अभी तक करीबन दो आरटीआई लगाए हैं अलग-अलग आईडी से, लेकिन फ्रेंड्स अभी तक मेरे पास किसी भी प्रकार का कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। मैंने बहुत ज़्यादा वेट किया कि आखिरकार आप लोगों का आरटीआई का रिप्लाई आ जाए, जिससे मैं एग्जैक्ट आप लोगों को जो बात है वो बता सकूं। लेकिन दोस्तों बड़े दुख की बात है कि अभी तक मैंने करीबन दो से तीन बार, दो बार लगाया है आरटीआई अलग-अलग आईडी से, लेकिन अभी तक कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। एक मंथ को होने को जा रहा है। अब दोस्तों इसका एक रीज़न बन गया है, उसको हम बोल सकते हैं कोरोना। जी हाँ दोस्तों, एक कोरोना ही है जिसकी वजह से अभी तक हमको आरटीआई का रिप्लाई नहीं मिला है। नहीं तो इतना टाइम नहीं लगता था, करीबन पंद्रह दिन के समथिंग समथिंग लगता था और आरटीआई का रिप्लाई आ जाता था। तो यहाँ पर आरटीआई के थ्रू तो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हमको हुई नहीं। फिर हमने क्या किया, फिर हमने ऑफिसर से बात की है। अभी तक तीन ऑफिसर से बात हुई है, लेकिन उन्होंने कैसे कैसे जवाब दिए हैं दोस्तों हम वो देख लेते हैं। और लास्ट में मैंने अपने जो दोस्त है मेरा ऑफिसर है वो भी रेलवे में, उससे बात की है, उसके थ्रू एक इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हुई है, उसने भी एग्जैक्ट टाइम बताया है। और उसके बाद मैंने मीडिया से भी अपना पत्रकार दोस्त है उससे भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है, उसने भी जैसा कुछ बताया है वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो चलिए हम देखते हैं वन बाय वन करके हर एक इन्फॉर्मेशन को। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आपके जो प्रथम ऑफिसर से बात हुई है, ग्रुप था कौन सा, ग्रुप बी था। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे ग्रुप लिखा है और यहाँ पे जो थोड़ी टाइपिंग में मिस्टेक्स हो गई थी मेरे से अभी, यहाँ पर रिजल्ट नहीं ज्वाइनिंग के बारे में मैंने पूछा था। आप लोग भी पूछ सकते हैं, लेकिन आपको पहले ही बता दूं, ढंग से बात नहीं करते। आप उनसे कॉल करोगे तो पहली बात तो वो कॉल रिसीव कर ही लेते हैं, तो बात ऐसे करते हैं जैसे मानो उनको करंट लग रहा हो। जी हाँ दोस्तों, ढंग से ही बात नहीं करते। एक कोई नहीं, वो वाले ऑफिसर्स हैं जो आपकी मेरिट लिस्ट में नीचे नाम दिए गए हैं, उनसे मैंने बात की। जब कहीं से कांटेक्ट हो ही नहीं रहा है, ना जीमेल का रिस्पॉन्स मिल रहा है, ना आरटीआई का रिस्पॉन्स मिल रहा है, तो मैंने सोचा इन्हीं से बात करें, इनसे पता चलेगा कि आखिरकार कब तक आप लोगों की ज्वाइनिंग हो रही। तो दोस्तों मैंने इनसे पूछा कि सर ज्वाइनिंग kab hoga, दोस्त लोग परेशान हैं, बोल रहे हैं कि सर कुछ बताएं। तो फ्रेंड्स उन्होंने क्या रिस्पॉन्स दिया, हम नहीं बता सकते आपको, ज्वाइनिंग की पड़ी है, आपको ज्वाइनिंग की पड़ी है, उन्होंने बोला है ना। कोरोना चल रहा है, इस टाइम पे ज्वाइनिंग नहीं हो सकती, आई हैव नो आइडिया, इतना उन्होंने बोला और फ़ोन कट कर दिया। इतना बैड रिस्पॉन्स उनका रहा। अब दोस्तों ये तो हुए थे कौन, फर्स्ट ऑफिसर। मैंने सेकंड से बात की, मैंने कहा शायद इनका मूड ऑफ हो, इन्होंने कुछ नहीं बताया, कोई प्रॉब्लम हो। सेकंड से बात करते हैं तो सेकंड ने क्या बोला जरा उनका देखिए। तो दोस्तों कुछ इसी प्रकार से सेकंड ऑफिसर से मैंने बात की और जो ग्रुप सी से, ग्रुप बी नहीं, यहाँ पे शायद मैं टाइप करना भूल गया, ग्रुप सी से थे, मैंने बी से उठाया था, सी और डी तक मैंने बात की है तीन ऑफिसर से। तो दोस्तों यहाँ पर भी मैंने वही क्वेश्चन पूछा कि सर ज्वाइनिंग कब तक होगी rpf ancillary वालों की। मैं एक यूट्यूबर हूँ एंड इसके साथ साथ आप लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा कमेंट्स कर रहे हैं मेरे लिए कि सर प्लीज़ कुछ हेल्प कीजिए, कहीं से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कीजिए कि ज्वाइनिंग कब तक होगी। तो दोस्तों इन्होंने भी कुछ खास नहीं बताया, इन्होंने बोला मैं नहीं बता सकता, मैं खाना खा रहा हूँ, आप बाद में बात करें। तो दोस्तों जैसे मैंने बाद में बात की तो थोड़ी बात, थोड़ी देर बाद उनका कॉल व्यस्त आने लगा और उन्होंने कॉल रिसीव ही नहीं किया। तो फ्रेंड्स यूँ कहें कि इनका भी कोई मूड नहीं था बताने का। आप भी लगाएंगे तो शायद आपको बता दें, मैं नहीं कह सकता, लेकिन दोस्तों बिल्कुल बताने के मूड में ही नहीं रहते, वो बात ही नहीं करना चाहते इस टॉपिक पे। ओके, तो जो सेकंड ऑप्शन का रिस्पॉन्स था ग्रुप बी से जो बिलोंग करते थे। चलिए देखते हैं सेकंड के बाद थर्ड कि तीसरे ऑप्शन ने क्या बोला।
तो दोस्तों मैं आ गया हूँ नेक्स्ट स्लाइड में, आप देख सकते हैं तृतीय ऑफिसर से बात ग्रुप सी से बिलोंग डी से बिलोंग करते हैं। यहाँ पर थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक्स हो गया फ्रेंड्स, है ना। यहाँ पे भी मैंने क्वेश्चन किया था कि सर ज्वाइनिंग कब आएगा। यहाँ पर rpf ancillary वाले कैंडिडेट बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं, परेशान हैं, कुछ तो इन्फॉर्मेशन दीजिए, कहीं से हमको इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही है। तो इन्होंने क्या बोला, मैं नहीं बता सकता। जी हाँ दोस्तों, इनका भी कहना यही था कि मैं नहीं बता सकता, हमको आदेश जारी नहीं है या जारी नहीं हुआ है, रेलवे बोर्ड आदेश देगा तब बताएंगे, इनका ऐसा कहना था। तो मतलब इन्होंने थोड़ा अच्छा रिस्पॉन्स दिया, लेकिन इन्होंने भी फिक्स एग्जैक्ट नहीं बताया कि आखिरकार आप लोगों की ज्वाइनिंग होगी तो कब होगी। तो फ्रेंड्स ये तो हुआ कि आरपीएफ जो ऑफिसर्स थे उन्होंने ऐसा ऐसा रिस्पॉन्स दिया, इसमें हमको कोई संतुष्टि नहीं मिली, हमको कोई इन्फॉर्मेशन कलेक्ट नहीं हुई। अंत में मेरे जो मीडिया रिपोर्टर फ्रेंड्स हैं, मेरा जो ऑफिसर दोस्त है रेलवे में जॉब करता है, उससे मैंने बात की है तो उसने अपना रिस्पॉन्स बताया है एग्जैक्ट कि आखिरकार क्या चल रहा है, क्या हो सकता है, हम वो भी देख लेते हैं। तो दोस्तों अंत में मैंने मीडिया रिपोर्टर और रेलवे में कार्यरत अफसर दोस्त से बात की है, तो उसने बोला है कि अभी ज्वाइनिंग का चल रहा है प्रोसेस कंटिन्यू है, मतलब कि ऐसा नहीं है कि अभी कोरोना लग गया है तो आपकी ज्वाइनिंग नहीं होगी। कोई कोई कमेंट करते हैं ना सर कि हमारी ज्वाइनिंग होगी कि नहीं होगी 2020 में, तो आप लोगों से बोलना चाहूँगा रेलवे में है आपकी ज्वाइनिंग होगी, 100% होगी, 2020 में ही होगी। जी हाँ दोस्तों, और अभी आप देख पा रहे होंगे कि rpf ancillary का भली नहीं आ रहा है ज्वाइनिंग का नोटिस, लेकिन अभी आप देख रहे होंगे करीबन 3 से 4 दिन से कंटिन्यू आरपी जो रेलवे में अलग अलग डिपार्टमेंट में जो जॉब कर रहे हैं, मतलब कि गेट वाले या फिर आपके जो एएलपी वाले या फिर बहुत सी चीज़ें वाले जो अलग अलग पोस्ट पे अभी जिन्होंने एग्जाम दिए थे उन लोगों की ज्वाइनिंग भी अटकी हुई थी। तो दोस्तों उनकी ज्वाइनिंग से संबंधित लेटर आने लगे हैं, नोटिस आने लगे हैं, इसका मतलब कि रेलवे में एक्टिविटी स्टार्ट हो गई है। तो इन्होंने भी एक्टिविटी इन सभी को देखते हुए अपना रिस्पॉन्स जाहिर किया, मेरे को बताया कि आप उनसे बोलें कि अभी आप लोगों की ज्वाइनिंग भली नहीं हो रही, लेकिन बिल्कुल पूरे पूरे चांसेस हैं कि आप लोगों की ज्वाइनिंग अक्टूबर तक करा ली जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इन फ्रेंड्स ने मेरे को यही सलाह दी है कि आप लोगों की जो ज्वाइनिंग है वो अक्टूबर तक हो जाएगी, और नहीं तो एग्जैक्ट टाइम फिक्स नहीं है तो 2020 में मतलब कहने का यहाँ पर 2020 में आप लोगों की ज्वाइनिंग एनी how किसी भी कंडीशन में यहाँ पे होने वाली है। तो दोस्तों अब आप लोगों ने इतना वेट किया है तो अब इतना और कर लीजिए, कुछ नहीं जा रहा है, वेट ही करना है ना। और यदि आपके मन में कोई और नया एग्जाम क्रैक करने की लगी है तो उसकी स्टडी को भी कंटिन्यू रखिए।
तो फ्रेंड्स ये तो था क्या मेरे दोस्तों और ऑफिसर्स और जो जो कुछ अभी तक हुआ है, जो जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हुई थी वो मैंने आपको बताई। लेकिन फ्रेंड्स आप लोगों से एक बात बोलना चाहूँगा क्या कि आप लोगों से मेरा लगाव हो गया है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा लगाव हो गया है कि अभी अपना आरपीएफ का चला दो तीन महीने कंटिन्यू आपसे चैट होती रही, ये वीडियो वो वीडियो, लेकिन अब क्या होता है कोई इन्फॉर्मेशन नहीं रहती और मैं भी आपसे वीडियो बना के बात नहीं कर सकता बगैर इन्फॉर्मेशन वाली। तो फ्रेंड्स मैं चाह रहा हूँ कि एक फेसबुक पेज बनाऊँ और जिसमें आप लोग मेरे साथ ऐड हो जाएँ। जी हाँ दोस्तों, इमोशनली, ताकि हम एक दूसरे से कुछ बात कर सकें, क्या हो रहा है कैसा हो रहा है, जो कुछ भी मेरे पास इन्फॉर्मेशन कलेक्ट होगी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। आप लोग मेरे दोस्त बने, मस्त आप फेसबुक पेज पे जुड़ें ताकि हम एक दूसरे से बात तो कर सकें कम से कम, है ना। तो जल्दी मैं आप लोगों को वीडियो बना के बताऊंगा कि ये मेरा फेसबुक आईडी जो है आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं। तब तक के लिए फ्रेंड्स, यदि आपके मन में कोई डाउट्स है, कमेंट्स है तो बेझिझक करें। Okay, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।